तो दोस्तों, अगर आपके पास Realme P one five G mobile है और आप इसमें अपना कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं, इसके बाद आपका जो है कॉल रिकॉर्डिंग जो है file manager में सेव नहीं हो पा रहा है या फिर आपको पता ही नहीं चल पा रहा है कि आपका कॉल रिकॉर्डिंग कहाँ पे सेव हो रहा है, आप लोग नहीं देख पा रहे हैं, नहीं सुन पा रहे हैं, तो इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपना फाइल, आपको अपना कॉल रिकॉर्डिंग कहाँ से देख सकते हैं, कहाँ से सुन सकते हैं एंड इसके बाद अपना जो है कॉल रिकॉर्डिंग file manager में किस तरह से सेव करना है। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना जो है डायलर ओपन कर लेना है। मैं अपना डायलर कर देता हूँ और एक कॉल जो रिकॉर्डिंग सेव करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि कहाँ पे जो है कॉल रिकॉर्डिंग हमारा सेव हो रहा है। तो सबसे पहले मैं वन नाइन एट पर कॉल करता हूँ एंड यहाँ से मैं अपना एक कॉल रिकॉर्डिंग जो है कर लेता हूँ। यहाँ पे थ्री डॉट पे यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करके मैं इस कॉल को जो है रिकॉर्ड कर लेता हूँ एंड इसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कॉल रिकॉर्डिंग को किस तरह से देखना है, किस कहाँ से सेव करना है। हो गया है। तो आप इस आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग को सुनेंगे कहाँ से, देखेंगे कहाँ से, तो आपको इस कॉल रिकॉर्डिंग को सुनने के लिए, देखने के लिए आपको कहीं और नहीं जाना है। आपको अपने डायलर में ही आपको ये कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाएगा। यहाँ पे जिस नंबर पे आप लोग कॉल करते हैं यहीं पे आप लोगों का कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाएगा। इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे सुन देखने को मिल जाएगा। आपका कॉल रिकॉर्डिंग हुआ रहेगा तो यहाँ पे माइक का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ से आप अपना जो है कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे सुन सकते हो। एंड इसे अपने फाइल में सेव करने के लिए आपको एंड यहाँ पे आप लोगों को सिंपली आपका करना है, हिस्ट्री वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड हिस्ट्री वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग आपका हुआ है। यहाँ पे आप लोगों को दिखा रहा होगा जिस जिस डेट पर आप कॉल रिकॉर्डिंग किए रहेंगे इसका यहाँ पे दिखा देगा। एंड यहाँ पर भी देख सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे हुआ है तो यहाँ से दिखा रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आप इस पर अगर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप अपना कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ से सुन सकते हैं। एंड सुन सकते हैं यहाँ से। अगर ये कॉल रिकॉर्डिंग आप लोग इसी में रहने देते हैं तो ये कुछ दिनों के बाद दोस्तों डिलीट हो जाता है, ऑटोमेटिक ये जो कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट हो जाता है। तो इसे क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना जो है file manager में सेव कर लेना है। तो file manager में सेव किस तरह से करना है, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद आप चाहे तो यहाँ से सुन सकते हैं। एंड आपको इसे file manager में सेव करना है तो क्या करना है, यहाँ पे शेयर वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड शेयर वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेव टू my file में क्लिक कर देना है। इस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसके बाद सेव वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेव हो चुका है। एंड इसके बाद ये वाला जो है कॉल रिकॉर्डिंग आपके file manager में सेव हो चुका है। मेरा file manager मैं यहाँ पे यहाँ पे है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। एंड इसके बाद जैसे ही मैं अपना यहाँ पे ऑडियो वाला ऑप्शन खोलूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे आ चुका है। मैं इसे ओपन प्ले करता हूँ एंड यहाँ से आप अपना कॉल रिकॉर्डिंग प्ले करके सुन भी सकते हैं।
मेरा जो कॉल रिकॉर्डिंग
एंड इसके बाद आपका जो कॉल रिकॉर्डिंग file manager में सेव होकर चला आएगा। और फिर अगर यहाँ से आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग से नहीं देख पा रहे हैं तो आपको क्या करना है, सिंपली अपना जो है file manager ओपन कर लेना है। एंड यहाँ से आपको डाउनलोड वाला फाइल में आपको अपना कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड वाला ऑप्शन जो मैंने खोल लिया फाइल एंड यहाँ से आप अपना कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ से देख सकते हैं, सुन पा रहे हैं। यहाँ से भी अपना कॉल रिकॉर्डिंग देख सकते हैं।
मेरा जो कॉल रिकॉर्डिंग।
तो इस तरह से आप अपना जो है कॉल रिकॉर्डिंग सेव कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो उम्मीद आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।